नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम भूमिका है और Desh Rojana रेडियो रोज़ाना पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज हम एक ऐसे दिन की चर्चा करेंगे जो न केवल भारतीय सैन्य इतिहास में महत्वपूर्ण है बल्कि हमारे दिलों में भी गहराई से छाया हुआ है। और ये दिन है कारगिल दिवस, एक दिन जब हम अपने वीर सपूतों को याद करते हैं जिन्होंने देश की रक्षा में अपने प्राणों की आहुति दे डाली। कारगिल युद्ध 1999 में लड़ा गया था जब पाकिस्तान की सेना ने हमारे कारगिल क्षेत्र में घुसपैठ की। इस संघर्ष ने एक बार फिर साबित कर दिया कि भारतीय सेना की ताकत और संकल्प किसी भी चुनौती को मात देने में सक्षम है। ये युद्ध भारतीय सेना के अदम्य साहस और धैर्य का परिचायक था। करगिल की बर्फीली चोटियों पर लड़ाई लड़ी गई जहां तापमान माइनस तीस डिग्री सेल्सियस तक गिर जाता था। सैनिकों को न केवल दुश्मन से लड़ना था बल्कि उन कठिन मौसम की परिस्थितियों का भी सामना करना था। इन कठिन परिस्थितियों में भी भारतीय सैनिकों ने आत्मसमर्पण नहीं किया। ऑपरेशन विजय के तहत लड़ी गई इस लड़ाई में भारतीय सेना ने न केवल अपने साहस का परिचय दिया बल्कि रणनीतिक दिमाग और अद्वितीय सैन्य क्षमताओं से दुश्मनों को हराया। हमारे जवानों की वीरता बलिदान की कहानियां अनगिनत हैं। शहीद कैप्टन विक्रम बत्रा जो शेरशाह के नाम से मशहूर हुए, उनकी गाथाएं हर भारतीय को गर्व से भर देती हैं। उनकी ये दिल मांगे मोर की आवाज़ आज भी हर दिल में गूंजती है। आज हम कारगिल दिवस पर उन बहादुर सैनिकों को याद करते हुए ये भी जानते हैं कि उनकी वीरता का असर आज भी हमारे सशस्त्र बलों की शक्ति और समर्पण में देखा जा सकता है। हमारी सेना अब और भी सशक्त और सक्षम है और ये हमारी जिम्मेदारी है कि हम उनकी इस शक्ति का सम्मान करें। अगर आपको भारतीय सैन्य इतिहास और वीरता की कहानियाँ पसंद आती हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। आइए हम सब मिलकर अपने शहीदों को सम्मान दें और उनके बलिदान को अमर बनाएं। कारगिल दिवस के इस पवित्र अवसर पर हम सब मिलकर उन शहीदों की बहादुरी को सलाम करते हैं जिन्होंने हमारे देश की आन बान और शान के लिए अपने प्राणों की आहुति दे डाली। जय हिंद, जय भारत।
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Desh Rojana का यूट्यूब चैनल। सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही Desh Rojana की खबरें सबसे पहले देखने के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकन।